हेलो फ्रेंड्स, आप देखना शुरू कर चुके हैं MCX Organ का वीडियो ट्यूटोरियल और मैं हूं आपकी ट्रेडिंग बडी जैस्मिन कौर। दोस्तों, आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेडर्स जो होते हैं वो टेक्निकल एनालिसिस के लिए चार्ट्स का इस्तेमाल करते हैं। वो चार्ट्स में ट्रेंड को देखकर उसी के हिसाब से ट्रेड करते हैं, जो कि बहुत अच्छा भी है ट्रेडिंग के लिए, क्योंकि बिना एनालिसिस के ट्रेडिंग करने को गैम्बलिंग कहा जाता है और गैम्बलिंग हमेशा नुकसान की तरफ ले जाता है। पर चार्ट्स के थ्रू ट्रेडिंग करने पर भी कुछ इश्यूज आते हैं, जिनमें से एक इशू का नाम है स्लीपेज। जी हाँ दोस्तों, स्लीपेज कई हद तक हमारे प्रॉफिट को कम कर देता है। जैसे कि हम किसी भी ट्रेंड को फॉलो करके, किसी भी ट्रेंड को पकड़कर उसके हिसाब से ट्रेड करने ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म तक जाते हैं तो करीब 30 सेकंड से 1 मिनट तक का टाइम लग जाता है। और क्योंकि मार्केट बहुत तेज़ी से मूवमेंट करती है तो इसमें मैनुअली ट्रेड करने पर आया हुआ प्रॉफिट भी हमारे हाथ से निकल जाता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इसका सॉल्यूशन लेकर आए हैं। आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप चार्ट से ही बाय और सेल कर सकते हैं। तो ये बहुत ही इजी प्रोसेस होता है। ये दो तीन स्टेप्स को, सिंपल स्टेप्स को फॉलो करके आप इसको डन कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और जो व्यूवर्स वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को फटाफट से जाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जो कंटेंट आपको इधर मिलता है वो आपको कहीं नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, आइए चलिए वीडियो को आगे देखते हैं और शुरू करते हैं कि कैसे प्रोसेस को डन करते हैं। तो आज जिस प्रोसेस की बात हम कर रहे हैं उसका नाम है सेमी एल्गो ट्रेडिंग, या फिर आप इसको Easy Trading System भी कह सकते हैं। इस प्रोसेस को डन करने के लिए जिस Charting Platform का हम इस्तेमाल करते हैं उसका नाम है MT4, और जिस इंडिकेटर का हम इस्तेमाल करने जा रहे हैं वो इजी ट्रेडिंग इंडिकेटर है। और हम Bridge के लिए इधर Algo Crab platform का इस्तेमाल कर रहे हैं। सारी सेटिंग्स को डन करने के बाद ये आपके ट्रेड को मिली सेकेंड्स में आपके ब्रोकर तक पहुंचा देता है। तो देखते हैं कि कैसे ये प्रोसेस काम करता है।
तो दोस्तों, सबसे पहले आपको क्रोम पे जाना है और उधर सर्च करना है Algo Crab dot com, ठीक है। उधर फिर आप अपने आप को लॉगिन करना है या फिर साइन अप करना है, ठीक है। तो मैंने अपने आप को पहले से ही लॉगिन करा हुआ है। उसके बाद आपको इधर डाउनलोड सेक्शन में जाना है सबसे पहले, ठीक है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा डाउनलोड्स का बटन, आप डाउनलोड्स पे क्लिक करेंगे एंड इधर से सबसे पहले आप MT4 को डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। यहाँ से डाउनलोड नाउ पे क्लिक करके आप MT4 को डाउनलोड कर लेंगे और अपने सिस्टम पर एक्सेस कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको सबसे पहले जैसे मेरे पास MT4 downloaded है तो मैं डायरेक्टली MT4 को ओपन करूँगी, ठीक है। उसके बाद पहले आपको MT4 में सेटिंग करनी है। आपको इधर जाना है फाइल पर। फाइल पर जाने के बाद आपको Log in to trade account पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको login ID, password and server name डालकर इधर से लॉगिन कर लेना है। तो गाइज़ मैंने पहले से ही लॉगिन किया हुआ है और आपको ये पता चल जाएगा, इधर अगर आपका सक्सेसफुली लॉगिन आ जाएगा तो इधर केबीज में दिखाएगा, अदरवाइज इधर इनवैलिड या फिर डिसेबल अकाउंट या नो कनेक्शन शो करेगा, ठीक है। उसके बाद आपको चार्ट्स में चार्ट्स आपका बहुत अलग सा दिख रहा होगा, तो आपको प्रॉपर्टीज़ में जाना है, राइट क्लिक करना है इधर से और इधर से राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाना है। प्रॉपर्टीज़ में जाकर आपको इधर बार आपको लाइम कर देना है, बार डाउन को रेड, बुल कैंडल को लाइम एंड बियर कैंडल को रेड। उसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको इधर ही चार्ट्स पर ही राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको टेम्पलेट में जाना है, टेम्पलेट के बाद आपको सेव टेम्पलेट पे जाना है और इधर आप डिफ़ॉल्ट के नाम से सेव कर देंगे। गाइस तो मैंने पहले से ही डिफ़ॉल्ट के नाम से सेव कर लिया है, तो इसलिए मेरे पास ये इशू शो हो रहा है, तो आप अपने हिसाब से कर लेंगे, ठीक है। तो मैंने इधर सेव कर लिया है। ये सेव करने के बाद आपको इधर मार्केट वॉच में राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके इधर सिंबल्स दिख रहा होगा, सिंबल्स पे क्लिक करेंगे और आपको इधर सारे सिंबल्स दिख जाएंगे। और ये जो MT4 की लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड अगर आपको चाहिए, इसका क्रेडेंशियल्स आपको चाहिए या फिर आपको उसका डेमो चाहिए, तो उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर्स पर कांटेक्ट करना पड़ेगा। आप उधर कॉल कीजिएगा, आपको MT4 का आईडी पासवर्ड सब रिसीव हो जाएगा, ठीक है। तो इधर से आप सिंबल्स को ऐड ऑन कर सकते हैं, जो भी सिंबल्स आपको ऐड ऑन करने हैं। लाइक अगर एन ई सी फ्यूचर का आपको कोई ऐड ऑन करना है तो आप इधर से जो भी आपको सिंबल ऐड ऑन करना है लाइक ए सी सी, तो आप इधर डबल क्लिक करेंगे एंड जब ये येलो में कन्वर्ट हो जाएगा आप इसको क्लोज कर देंगे। क्लोज करते ही आपको इधर दिख रहा होगा कि ए सी सी का सिंबल आ गया है। वैसे मैंने इधर ओपन कर लिया है। तो जो भी चार्ट्स आपको ओपन करना है आप इधर से यहाँ पर जाएंगे, उस चार्ट्स पर राइट क्लिक करेंगे एंड चार्ट विंडो पे क्लिक कर देंगे। जैसे मैंने सिल्वर माइक्रो ओपन कर रखा है इधर, ठीक है। उसके बाद आप Algo Crab में जाएंगे और Algo Crab में फर्स्ट प्रोसीजर जो आपको करना होता है साइन अप साइन इन करने के बाद ऑथेंटिकेशन में जाना होता है। ऑथेंटिकेशन में जाकर आप अपने ब्रोकर को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर सिलेक्ट ब्रोकर का आता है, लाइक मैंने Angel Broking सिलेक्ट कर रखा है। आप अपने हिसाब से जो भी आपका ब्रोकर है आप वो सिलेक्ट कर लेंगे, लाइक फाइव पैसा, Alice blue, Angel Broking, बसन, Enrich Fires, Indira security, master trust, Samco, trade smart, trust line, Zebu, Zerodha, जो भी आपका ब्रोकर है आप उसको सिलेक्ट कर लेंगे। मैंने Angel Broking सिलेक्ट किया हुआ है अपने ब्रोकर को, ठीक है। इधर क्लाइंट आईडी ब्रोकर की और पासवर्ड फिल कर देंगे, देन आपको उसे अपडेट कर देंगे। अपडेट करने के बाद आप इधर गेट एक्सेस टोकन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। गेट एक्सेस टोकन पे क्लिक करने के बाद आप इधर वैलिडेट टोकन पे क्लिक करेंगे। वैलिडेट टोकन पे क्लिक करने के बाद आपको इधर दिख जाएगा एक्सेस टोकन वैलिड नाउ, और ये आपको डेली मार्केट ओपन होने से पहले ये आपको काम करना है, यानी साढ़े आठ से नौ के बीच में ये आपको डन कर देना है। उसके बाद आपको इधर Bridge टूल दिख रहा होगा, Bridge टूल पे क्लिक करेंगे। इधर आपको MT4 Bridge दिख रहा होगा, आप MT4 Bridge पे क्लिक करके इधर क्रिएट अ सिंबल पे क्लिक करेंगे। इधर आपको जिस भी सिंबल पे ट्रेड करना है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि मैं MT4 में सिल्वर माइक्रो पे काम कर रही हूँ, तो मैं सिल्वर माइक्रो का सिंबल ऐड ऑन कर लूँगी इधर, ठीक है। मैंने 21 अप्रैल फ्यूचर का सिलेक्ट कर लिया है। सिंबल सेलेक्ट करके इधर मैं सेव चेंजेस पे क्लिक कर दूंगी। सेव चेंजेस पे क्लिक करते ही मेरे सामने एक ऐसी टर्मिनल विंडो ओपन हो जाएगी, ठीक है। इसके मैं यहाँ पर जो आपको इधर थ्री बटन दिख रहे होंगे, एक dark blue, then green and then light blue, ठीक है। तो इससे हम स्टार्ट कर देंगे ताकि हमारी एल्गो ट्रेडिंग इजीली वर्क करे। एंड ये स्क्वायर ऑफ का बटन है एंड ये ट्रेड्स देखने का। तो मैंने इधर से स्टार्ट कर दिया है। अब मैं यहाँ पर पहले मार्केट प्लेस में जाऊंगी। मार्केट प्लेस में जाकर जिस इंडिकेटर की आज हम बात कर रहे हैं वो है इजी ट्रेडिंग, तो मैं उस इंडिकेटर को डाउनलोड करके कॉपी कर लूँगी। आप इधर देख पा रहे होंगे Easy Trading System आपको दिख रहा होगा। इधर से आप डाउनलोड नाउ पे क्लिक करेंगे एंड वो डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि आप इधर देख पाएंगे मैंने डाउनलोड नाउ पे क्लिक किया है एंड ये इधर डाउनलोड हो गया है। इसको मैं ओपन करूँगी और ओपन करके इसको मैं कॉपी कर लूँगी, ठीक है, यहाँ से। तो गाइस इसको कॉपी करके क्लोज कर दूँगी। देन फिर मैं MT4 में जाऊँगी। MT4 में सबसे पहले मैं फाइल पे जाऊँगी। फाइल पे जाने के बाद इधर आपको ओपन डाटा फोल्डर शो कर रहा होगा, तो मैं ओपन डाटा फोल्डर पे क्लिक करूँगी। देन इधर आपको MQL4 दिख रहा होगा, तो MQL4 पे मैं क्लिक कर दूंगी। एंड इधर आपको Indicators दिख रहा होगा, Indicators को मैं क्लिक कर दूंगी। और इधर मैं पेस्ट कर चुकी हूँ गाइस MT4 का ब्रिज, ठीक है, जो मैंने अभी डाउनलोड किया था वो मैंने पेस्ट कर दिया है। तो आप Indicators में जाकर इसको पेस्ट कर देंगे, देन फिर इसको क्लोज कर देंगे। उसके बाद आप नेविगेटर विंडो पे जाकर स्पे जो ब्लैंक स्पेस होता है उधर आप राइट क्लिक करेंगे और रिफ्रेश कर देंगे। रिफ्रेश करते ही आपको आ, सबसे पहले आपको मैं बता देती हूँ, कोई भी इंडिकेटर को जब हम कोई भी इंडिकेटर पेस्ट करते हैं तो वो वर्क नहीं करता है। तो उसको वर्क करने के लिए हमें सबसे पहले टूल्स पे जाना होता है, देन फिर ऑप्शंस में जाएंगे। ऑप्शंस में जाने के बाद इधर Expert Advisors पे जाएंगे एंड इधर अलॉट DLL इनपुट्स पे क्लिक करके ओके कर देंगे, तभी हमारा कोई भी इंडिकेटर हमारे चार्ट्स पर रन होगा, अदरवाइज सपोर्ट नहीं करेगा। ठीक है, ये करने के बाद इधर आपको वो, वो इंडिकेटर दिख रहा होगा जो मैंने अभी कॉपी किया था, ठीक है, MT4 bridge का इजी ट्रेडिंग। तो वो इंडिकेटर को अप्लाई करने के लिए मैं इस पर डबल क्लिक करूँगी। इधर मैं Algo Crab की ईमेल आईडी लिख दूंगी, ठीक है, इधर मैं Algo Crab का पासवर्ड लिख दूंगी, ठीक है। यूज़र की आपको कहाँ से मिलेगी, यूज़र की के लिए आपको Algo Crab में जाना पड़ेगा, MT4 bridge में जाना पड़ेगा, Bridge टूल के अंदर MT4 bridge है, इधर आप जाएंगे, इधर आपको यूज़र की दिख रही होगी पर्टिकुलर सिंबल की, तो मैं इस यूज़र की को कॉपी कर लूँगी और MT4 में यहाँ पर पेस्ट कर दूँगी। सेम जगह पर मुझे इंस्ट्रूमेंट की भी मिल जाएगी, तो मुझे उस Algo Crab पर ही जाना है। यहाँ पर मुझे इंस्ट्रूमेंट की मिल जाएगी, इधर से इंस्ट्रूमेंट की को भी कॉपी कर लूँगी मैं और इधर पेस्ट कर दूँगी, ठीक है। यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया है। प्रोडक्ट टाइप मैंने रेगुलर रखा है, ऑर्डर टाइप मैं नॉर्मल की जगह MIS कर देती हूँ क्योंकि इंटरडे ट्रेडिंग पे मैं काम कर रही हूँ, ठीक है। अगर आप पोजिशनल ट्रेडिंग में काम कर रहे हैं तो आप नॉर्मल रख सकते हैं, ठीक है। आप अपने हिसाब से सेटिंग कर लीजिएगा जो भी आपको सेट करना है, ठीक है। उसके बाद इधर ओके कर देंगे। ओके करते ही आपके पास इधर बटन ट्रेडिंग सिस्टम की एक टर्मिनल विंडो दिख रही होगी इधर सबसे नीचे, ठीक है। तो यहाँ पर अब आप ये चेक करने के लिए मैं यहाँ पर क्वांटिटी, जो भी मुझे क्वांटिटी बाय करनी है, लाइक मैंने दो क्वांटिटी लिख दी और मैंने इधर बाय कर दिया, बाय पे क्लिक कर दिया। अब मुझे ये देखने के लिए ये सक्सेसफुली रन हुआ है कि नहीं, मैं टर्मिनल विंडो इधर आपको दिख रहा होगा ऊपर टर्मिनल का, मैं टर्मिनल को ओपन करूँगी, ठीक है। इधर एक्सपर्ट्स में जाएंगे एंड एक्सपर्ट्स में आपको क्लियरली वेट, इधर आपको क्लियरली दिख रहा होगा कि result success, message fresh trade, यहाँ पर यानी जो मैंने दो क्वांटिटी बाय करी थी वह सक्सेसफुल हो चुका है, ठीक है। अब इसको चेक करने के लिए मैं Algo Crab पे जाऊंगी और Algo Crab में इधर ट्रेड्स का दिख रहा होगा, ट्रेड्स पे जाकर मैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि सिल्वर मैंने बाय हो चुका है, इधर से सक्सेस दिखा रहा है क्वांटिटी टू, ठीक है। और सेम मैं अपने ब्रोकर की वेबसाइट से जाकर भी चेक कर सकती हूँ। अब मैं ब्रोकर की वेबसाइट ओपन करूँगी, ठीक है। अब आप देख पा रहे होंगे कि इधर बाय का दिख रहा है, सिल्वर माइक्रो का फ्यूचर का दो क्वांटिटी रिजेक्ट हो गया ऑर्डर बिकॉज इनसफिशिएंट फंड्स, ठीक है। ऑर्डर डिटेल्स पे जाकर हम देख सकते हैं कि रीज़न क्या, क्या रीज़न है कि हमारा रिजेक्ट क्यों हुआ है, बिकॉज इन, अब मेरे में इतना फंड्स नहीं है इसलिए रिजेक्ट हो गया। तो ये सिंपल सा प्रोसेस है जो आपको करना है। ऐसे ही मैं इधर से MT4 में जाकर इसको क्लोज़ भी कर सकती हूँ, लाइक मैं इसको क्लोज बाय पे क्लिक कर दूँगी और क्लोज बाय पे क्लिक करते ही मेरा ट्रेड सेम डे में क्लोज हो जाएगा एंड इधर आपको दिख भी जाएगा। मैं आपको दिखा देती हूँ रिफ्रेश करके।
आप देख पा रहे होंगे अब सेल दिख रहा होगा आपको, यानी मेरा जो ऑर्डर है वो क्लोज हो गया है। सेम मुझे Algo Crab में भी दिख जाएगा। इधर मैं रिफ्रेश कर देती हूँ, Bridge टूल पे MT4 bridge and इधर ट्रेड्स पे, इधर आपको दिख रहा होगा कि सेल हो गया, ट्रेड क्लोज हो चुका है। तो ये सिंपल सा प्रोसेस है जो आपको हार्डली करने में कुछ मिनट्स लगेंगे एंड बहुत ही इजी है, जिससे आपका टाइम बचेगा एंड आपका जो ट्रेड है वो लेट नहीं होगा। अगर आपको लगे कि आपको अभी बाय करना लेना चाहिए, आपको अभी सेल कर लेना चाहिए, आप जब तक ट्रेडिंग व्यू तक जाएंगे तो वो थोड़ा सा डिसबैलेंस हो जाता है क्योंकि मार्केट बहुत तेज़ मूव करती है। तो उस चीज़ से बचने के लिए हमारे बटन ट्रेडिंग सिस्टम है, Easy Trading System कह लो या फिर सेमी एल्गो ट्रेडिंग कह लो, आप इसके थ्रू ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर कोई भी आपको डाउट हो इससे रिलेटेड, इस इंडिकेटर से रिलेटेड, या फिर आपको MT4 की लॉगिन क्रेडेंशियल चाहिए हो या डेमो चाहिए हो, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी कॉन्टैक्टिंग डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and happy trading.